नमस्कार किसान दोस्तों, मेरा नाम अमित चौधरी, स्वागत है आप सभी को एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मुर्गी के 5 बीमारी के बारे में, जो कि दोस्तों मुर्गी के लिए जानलेवा साबित होता है। तो दोस्तों अगर आप एक नए फार्मर हो या फिर आप सोच रहे हो मुर्गी पालन स्टार्ट करने के लिए, तो दोस्तों आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैं 5 बीमारी के बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों पिछले कई साल में बहुत सारे नए नए किसान भाई इस काम पे जुड़े हैं, यानी मुर्गी पालन पे। अभी भी दोस्तों बहुत सारे किसान भाई इस काम पे जुड़ रहे हैं और आगे भी बहुत सारे ऐसे हैं जो कि सोच रहे हैं इस काम को स्टार्ट करने के लिए। लेकिन दोस्तों अगर देखा जाए, कुछ ऐसे फार्मर्स हैं जो कि इस काम से काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया है, और उसी के साथ साथ कुछ ऐसे बहुत सारे फार्मर्स होंगे जो कि इस काम को करते हुए वो लॉस में चले गए। तो दोस्तों उसके पीछे सबसे बड़ा जो रीज़न है वो है मुर्गी में कई सारे बीमारी जो कि काफ़ी ज़्यादा जानलेवा होता है। तो उसमें से सबसे पहले नंबर पे जो बीमारी है वो है दोस्तों डायरिया का प्रॉब्लम। आप देखोगे मुर्गी में होते रहता है। उसमें से दोस्तों डायरिया में देखोगे आप कभी कभी लाल कलर का जो बीट है वो आपको देखने को मिलेगा, कभी कभी व्हाइट कलर का बीट, एकदम चूना चूना कलर का बीट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये जो बीमारी है ये काफ़ी ज़्यादा सीरियस है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये आपको बड़े बर्ड्स के साथ साथ सबसे ज़्यादा जो है आपको चूजे में यानी चिक्स में देखने को मिलेगा, और इस बीमारी के चक्कर में चिक्स में काफ़ी ज़्यादा मोर्टेलिटी भी होता है। तो अब दोस्तों नेक्स्ट जो बीमारी है उसके बारे में बात करते हैं, वो है दोस्तों फाउल पॉक्स। फाउल पॉक्स यानी जिसको हम हमारे लोकल लैंग्वेज में माता भी कहा जाता है। तो ये जो फाउल पॉक्स बीमारी है ये दोस्तों एक वायरल इन्फेक्शन बोल सकते हो, वायरस की वजह से ये बीमारी लगता है। दोस्तों ये भी काफ़ी ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम मान सकते हो, लेकिन इसमें मोर्टेलिटी उतना ज़्यादा नहीं होता है। लेकिन अगर आप समय के साथ इसका इलाज नहीं करोगे तो मोर्टेलिटी मुर्गी में होता है। लेकिन इस बीमारी के चक्कर में जो है फार्मर्स को लॉस काफ़ी ज़्यादा होता है। किसमें ये बीमारी जब दोस्तों मुर्गी में लग जाता है तो मुर्गी काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाती है और मुर्गी का जो वज़न है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा घट जाता है। क्योंकि आप देखे होंगे फाउल पॉक्स यानी जो माता बीमारी है ये दोस्तों जो है मुर्गी के फेस के आसपास जो है पॉक्स अपीयर हो जाता है, यानी फोड़ा टाइप का बन जाता है और फेस बहुत ज़्यादा सूज जाता है। दोस्तों इसके वजह से जो है मुर्गी काफ़ी ज़्यादा कम खाना खाने लगती है, खाना पानी तो कभी कभी बंद भी कर देती है। तो जिसके वजह से मुर्गी में जो है कभी कभी मोर्टेलिटी आपको देखने को मिलेगा। और साथ में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है इसमें वो है दोस्तों मुर्गी का जो वज़न है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा। अब दोस्तों नेक्स्ट जिस बीमारी के बारे में बात करने वाले हैं वह है दोस्तों रानीखेत। रानीखेत जिसको न्यूकास्टल डिजीज़ नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ये जो बीमारी है ये दोस्तों फार्म में काफ़ी ज़्यादा जानलेवा साबित होता है और ये इस बीमारी के वजह से सबसे ज़्यादा मॉर्टेलिटी मुर्गी में होता है। क्योंकि दोस्तों कोई भी एक मुर्गी को अगर फार्म में ये बीमारी लग जाता है तो दोस्तों बहुत ही जल्दी जो है बहुत ही कम टाइम में सारे सारे मुर्गी जो है इस बीमारी के चपेट में आ जाता है।
क्योंकि दोस्तों इसका जो वायरस है ये दोस्तों काफ़ी फास्ट स्प्रेडिंग वायरस है, एक मुर्गी से दूसरे मुर्गी में काफ़ी तेज़ी से फैलता है और दोस्तों इस बीमारी को रोकना भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है फार्मर्स के लिए। तो सबसे बेस्ट है आपके लिए कि इस बीमारी के लिए जो भी वैक्सीन आता है वो वैक्सीन आप समय पे लगा दीजिए मुर्गी में, ताकि आपकी मुर्गी को ये बीमारी ना लगे। तो इसके बाद दोस्तों 4 नंबर पे जिस बीमारी के बारे में हम लोग बात करेंगे वो है दोस्तों मुर्गी में ठंड लग जाना। हाँ, तो ये भी जो प्रॉब्लम है दोस्तों ये फार्म में काफ़ी ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है। आपको कभी भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। हो सकता है आपको बरसात के टाइम में भी मुर्गी में ठंड लगने का प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर गर्मी में भी हो सकता है, या फिर आपको जो है विंटर यानी सर्दी में भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो जब भी सीजन का चेंजेस होता है उस दौरान दोस्तों ज़्यादातर ठंड लगने का जो चांस है वो होता है। तो जब भी ठंड लग जाता है मुर्गी को तो दोस्तों ज़्यादातर जो है मुर्गी आप देखोगे कि मुर्गी के नाक से पानी आ रहा है, मुर्गी हल्का हल्का छींक मार रही है और दोस्तों जो बॉडी का टेम्परेचर है वो भी बढ़ा हुआ है, यानी फीवर भी हो जाता है, लग जाता है। तो ऐसे में आपको जो है समय के साथ मुर्गी को इलाज कर देना चाहिए ताकि ज़्यादा प्रॉब्लम ना बढ़ जाए और मुर्गी का मोर्टेलिटी ना हो। इसके बाद दोस्तों सबसे लास्ट में हम लोग जिसके बारे में बात करेंगे वो है दोस्तों मुर्गी अचानक खाना पीना बंद कर देना। खाना भी नहीं खाती है, पानी भी नहीं पीते हैं। तो ऐसे में क्या मुर्गी को क्या ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है जिसकी वजह से मुर्गी खाना पानी बंद कर सकती है? तो सबसे पहला जो कारण हो सकता है मुर्गी में हो सकता है कि बीमारी लग गया हो। तो बीमारी अगर कोई भी मुर्गी में लगता है तो उसके वजह से जो है आपको सिम्टम्स नज़र आएंगे काफ़ी सारे। जैसे अगर फाउल पॉक्स का बीमारी लगता है तो आपको जो है मुर्गी के फेस में दाने दाने या फिर फोड़ा नज़र आएंगे। ऐसे ही और भी अगर कोई बीमारी है तो उस हिसाब से आपको सिम्टम्स नज़र आएंगे। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि मुर्गी में कोई बीमारी लगता ही नहीं है, फिर भी मुर्गी खाना पानी बंद कर देती है। तो सबसे बड़ा इसके पीछे जो कारण है वो है दोस्तों, हो सकता है मुर्गी में इनडाइजेशन का प्रॉब्लम हुआ हो, यानी मुर्गी जो भी दाना खाई है वो दाना वो सही से नहीं पचा पाई है। हो सकता है आप कुछ ऐसे खाना दे दिए होंगे सड़ा हुआ गला हुआ जो कि मुर्गी खा ली होगी और उसको नहीं पचा पाई है। तो दोस्तों अगर मुर्गी पहले का खाया हुआ खाना अगर नहीं पचा पाएगी तो दोस्तों फिर आगे वो खाना पानी नहीं खाती है, बंद कर देती है। हाँ, तो दोस्तों ये जितना भी बीमारी आपको बताया गया, इस सारे बीमारी का जो इलाज है वो हमारे YouTube channel पे ऑलरेडी वीडियोस बना हुआ है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं, या फिर आपको एकदम वीडियो के लास्ट में एक प्लेलिस्ट मिलेगा, उस प्लेलिस्ट में भी जाके आप वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों हमारे चैनल पे एक 5 इंपॉर्टेंट वैक्सीनेशन के बारे में भी वीडियो बना हुआ है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो भी नए फार्मर्स हैं उनके लिए। तो आप अगर वो वीडियो देखना चाहते हैं कब वैक्सीन, कौन से वैक्सीन कितने दिन में किया जाता है, तो आप जाके देखें, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा या फिर आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। तो किसान दोस्तों ये था आज का एक छोटा सा वीडियो। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। और दोस्तों अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि दोस्तों मैं फ्यूचर में जब भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो किसान दोस्तों मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा, जय किसान।